नमस्कार, आप देख रहे हैं Indie News. राहुल ने दिल्ली के रामलीला मैदान से मोदी सरकार पर हमला बोलते हुए वीर सावरकर को लेकर टिप्पणी की, जिसके कारण महाराष्ट्र में सियासी हलचल तेज हो गई है। शिवसेना ने उनके बयान पर आपत्ति जताई है। पार्टी के प्रवक्ता संजय राउत ने उन्हें सावरकर की किताब पढ़ने का मशवरा भी दे दिया है। इसी बीच सावरकर के पोते रंजीत सावरकर ने केंद्र सरकार से राहुल पर कार्रवाई करने को कहा है। वहीं राष्ट्रवादी कांग्रेस पार्टी एनसीपी के वरिष्ठ नेता छगन भुजबल का कहना है कि सावरकर गाय को माता नहीं मानते थे, भाजपा तो मानती है। महाराष्ट्र में शिवसेना, एनसीपी और कांग्रेस के महाविकास अगाड़ी गठबंधन से सरकार बनाई है। ऐसे में शिवसेना के हीरो सावरकर को लेकर राहुल की टिप्पणी का सरकार पर क्या असर पड़ेगा, अब इसे लेकर एनसीपी के वरिष्ठ नेता अजीत पवार से पूछा गया तो उन्होंने कहा, उद्धव जी, सोनिया जी और पवार साहब परिपक्व लोग हैं, वह मिलकर सही फैसला ले लेंगे। वीर सावरकर के पोते रंजीत सावरकर ने राहुल गांधी के बयान, मेरा नाम राहुल सावरकर नहीं है, मैं सच्चाई के लिए कभी माफी नहीं मांगूँगा, पर कहा कि कोई भी उनके यानी कि वीर सावरकर के बारे में अपमानजनक बातें करने का कोई हक नहीं रखता है। सरकार को राहुल गांधी के खिलाफ आपराधिक कार्रवाई करनी चाहिए। इसके अलावा उन्होंने महाराष्ट्र की शिवसेना सरकार को सलाह दी है कि राहुल के इस बयान के बाद उद्धव ठाकरे अपने मंत्रिमंडल से कांग्रेस के मंत्रियों को बर्खास्त करें और अल्पमत की सरकार चलाएं, क्योंकि भाजपा उनके सरकार के खिलाफ वोट नहीं करेगी। वहीं राहुल गांधी के बयान पर आरएसएस के नेता इंद्रेश कुमार ने कहा है कि अंग्रेज सावरकर से डरते थे, इसलिए अंग्रेजों ने उन्हें दो बार आजीवन कारावास दिया। राहुल कभी सावरकर नहीं हो सकते, उन्हें सावरकर बनने के लिए कई जन्म लेने होंगे, लेकिन इसके बाद भी वह उनके जैसे नहीं हो पाएंगे। राहुल से जुड़ा गांधी, गांधी शब्द का अनादर है। उन्हें गांधी उपनाम का इस्तेमाल करके गांधी का अनादर नहीं करना चाहिए। उनके बयान के कारण राष्ट्र खतरे में है। साथ ही राहुल गांधी के बयान से पूरे देश को ठेस पहुंची है। आप इस पूरे मसले पर क्या सोचते हैं, हमें कमेंट सेक्शन में लिखकर जरूर बताएं और बाकी और तमाम खबरों के लिए बने रहिए हमारे साथ, देखते रहिए Indie News.